दोस्तों मेरा नाम है सुनील और आप देख रहे हैं अपना लोग परी यूट्टीब चैनल जिसका नवा है सुनील जस्वाल वीवलोफ फाइल दोस्तों इस वीडियो में हम लोग हाई कोट के एक फैसले की यहां पर चर्चा करेंगे इस वीडियो को लास तक देखिएगा टीचर अनुवद अधार पर रखे गए थे उनको प्रथम निक्ति से ही जैसे प्रमनेंट टीचर रखे जाते हैं उस तरह से इनको जो फानेंशल स्पोर्ट की जाए उनको बितिलाब दिये जाए और नीमत अदेश नीमत अदेश भी दिये गया है दोस्तों इसमें उनको ब महिने के अंदर-अंदर जो जाचिक करता थे दोस्तों उनको बितिलाब दिये जाए अगर वह जो लाव है दोस्तों अगर नहीं दिये जाते है तो इस पर सरकार पे भी छे फिस्दी ब्याज जोबत देना पड़ेगा और यह लाब उनहीं को मिलेगा जिन्होंने जाचिका दार की थी अब बात करते हिमाचियर प्रदेश मेराजकी ऩंग बरश दोख़ास्थार भिस तार草 में उस बावत होने के बाद दोख़ार 20 में यह मामला हाई कोर्ट में ट्रांसपर किया था अब दोस्तों यह मामला क्या था इसके बारे में चार्चा करेंगे लेकिन का जो लाब 20,000 जो दोस्तों टीचर है उनको यहां पर मिलने की संभावने यहां पर दिखाई दे रही है और हुआ क्या है दोस्तों 2010 के बाद न्यूक्ति हुए दोस्तों जो कॉंट्रेक्ट टीचर थे इस फैसले का लाब होगा जाच का दोस्तों जो दायर की गए थी वो 2017 में दाय देख लेते हैं सबसे इंपॉर्टन चीज बरती में पदनती नियूमों में नहीं था अनुवंद का उलेख अब यहां पर बात चलती है दोस्तों 2008 की 2008 में जो जिन जो सेलेक्शन का जो प्रसेस था दोस्तों 2008 में उसमें बरती एबं पदनती जो आरंडेपी रूल थे उसमे अनुवंद नियुक्ति का कोई भी उलेख नहीं था लेकिन जो उसमें नियुक्ति हुई थी दोस्तों वो कॉंट्रेक्ट बेसिस पे हुई थी और कोट को बताया गया था कि अनुवंद पर नियुक्तियां नहीं की जा सकती है और दोस्तों नियुक्तियां नीमत अधार पर होनी चाहिए थी इस बाबत दोस्तों जो केस था वो दोस्तार स्तारा में प्रशाशनिक ट्रिबिनल में जाज का दाइर करते हुए निक्ति परिक्रिया को गलत बताए गया था अब यहां पर हिमाशिर परदेश खाई कोट ने इसका निवालन करते हुए जो फैसला है वो टीचरों के पक्ष में सुनाया है दोस्तों जो अन्वांद अदार पर टीचर रखे गए थे आब उनको लाब मिलेगा और सरकार को 6 महने के अंदर अंदर इसका बेनफिट उनको देना पड़ेगा अगर वो मेनफिट नहीं देते हैं तो उनको ब्याज भी चुकाना पड़ेगा तो यह यहां पर था क्या इसमें में मामला यह था कि जो पहले आर और पी रूल थे दोस्तों आर और पी जो रूल थे उसमें कॉंट्रेक्ट बेसिस पे जो बरती के रूल थे वो नहीं बताए पर हुई थी और इस तरह से उन टीचर्स को किसी भी परकार का कोई भी बेनफिट नहीं हो रहा था क्योंकि वह आर एपी रूल में नहीं आ रहे थे तो इन्होंने जो केस था वो कर दिया था दोस्तों और ट्रिब्नल फिर यह केस दोस्तों हाई कोट में गया था अब हाई क इसका वीडियो था फिर भी कर आपके मन में कोई प्रशन है तो कमेंट बॉक्स में जुरू टाइप करें दोस्तों यह वीडियो को कैसा लगा आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में जुरू बताएं आप लोगों ने मुझे इतना समय दिया आप सभी का बहुत बदनेवाद थैंक यू वेरे मच दिल से